belgium का एक शख्स शराब बनाने वाली कंपनी में काम करता था। एक दिन वो ऑफिस आवर्स के बाद घर लौट रहा था, तभी रास्ते में ट्रैफिक police ने drink एंड drive case में उसे गिरफ्तार कर लिया। कोर्ट में पेश किया गया तो उसने अपनी सफाई में बताया कि उसने बिल्कुल भी शराब नहीं पी थी और वो शख्स सच बोल रहा था, तो फिर police ने उसे क्यों गिरफ्तार किया? नमस्कार, आप देख रहे हैं the Nagari news में शेख जोया। जज ने जब उस शख्स का medical एग्जामिनेशन करवाया तो पता चला कि वह रेयर health कंडीशन ऑटो ब्रीवरी सिंड्रोम से पीड़ित है। दरअसल इस कंडीशन में शरीर खुद ही शराब बनाने लगता है। ऑटो ब्रीवरी सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्ति के शरीर में सभी अलामात एक शराबी जैसे ही होते हैं। व्यक्ति को हरदम नशे का एहसास होता रहता है, फैसले लेने में परेशानी होती है, सब कुछ ब्लर सा दिखता है, सिर घूमता रहता है। अब ये बीमारी कैसे होती है, क्यों होती है, इसका क्या इलाज है, इन सब के बारे में आज हम आपको बताएंगे। शराब बनाने के लिए कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल होता है। कार्ब्स को फर्मेंट करके अल्कोहल में बदला जाता है। यह health कंडीशन भी गट फर्मेंटेशन सिंड्रोम है। इसमें हमारा शरीर कार्ब्स को फर्मेंट करके अल्कोहल में बदलने लगता है। यह एक ऐसी health कंडीशन है जिसमें शरीर खुद ही यीस्ट एथेनॉल बनाने लगता है। यह एक तरह का अल्कोहल है। यह अल्कोहल ब्लड में मिलकर पूरे शरीर में पहुंच जाता है। यही कारण है कि ऑटो ब्रीवरी सिंड्रोम से जूझ रहा पेशेंट हर समय नशे में बना रहता है और अगर वह शराब भी पीता हो तो महज एक दो पेक में ही उसे पूरी बोतल के जितना नशा हो जाता है। हमारे पेट में अरबों खरबों माइक्रोब्स की एक दुनिया है। इसमें बैक्टीरिया, फंगस जैसे ढेरों माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं। इनके साथ कुछ यीस्ट भी रहते हैं। ये सब मिलकर खाने को पचाने का काम करते हैं। इनमें कुछ यीस्ट ऐसे होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स को एथेनॉल यानी शराब में बदलने का काम करते हैं। अगर गट में इन यीस्ट की संख्या बढ़ जाए तो शरीर में जाने वाला कार्ब एनर्जी सोर्स बनने की बजाय शराब बनने लगता है, क्योंकि इन यीस्ट का काम ही यही है। बीमारी के दौरान खाने में ऐसे कार्ब्स शामिल करें जिनमें फाइबर की मात्रा ज्यादा हो, जैसे ब्राउन राइस, ओट्स, मसूर की दाल। ऐसी ही तमाम और सेहत की खबरों के लिए देखते रहिए nagari मीडिया की खास पेशकश sehatnama.